ओके सर डाउ फ्यूचर्स तो ठीक है, थोड़ा वॉलेटाइल बीच में हुए थे बट होल्ड कर रहे हैं गेन सौ पॉइंट ऊपर आपको डाउ फ्यूचर्स दिख रहे हैं नैस्डैक फ्यूचर्स मामूली सुस्ती है, कुछ ऐसा बड़ा एक्शन यहाँ पर नहीं है। uh, कच्चा तेल थोड़ा ऊपर कर रहा है, कल के मूवमेंट के बाद आज 116 पर आ गया था ब्रेंट, अब 117 पर आपको जाते हुए दिखा है, बट अदरवाइज वो ठीक ठाक है। uh, रुपया तो आज बल्कि स्ट्रेंथ दिखा रहा है डॉलर के मुकाबले। एशिया में भी सुस्ती थी बट आधे परसेंट तक ही गिरे थे एशिया के बाजार, तो ऐसी कुछ बड़ी मूव्स नहीं आई है। ग्लोबल मार्केट्स थोड़े सुस्त हैं, हमारे बाजार इस समय थोड़े ज्यादा और वीक हो रहे हैं सर, कैसे समझना है सर?
जी, मुझे ये समझ में नहीं आ रहा कि डाउ फ्यूचर्स इतना मजबूती से टिका क्यों है, क्योंकि जो खबरें आ रही है और जो ग्लोबल मार्केट्स का एक्शन है वो कोई बहुत कंफर्ट नहीं दे रहा।
हाँ। हम्म
देखिए पहले एक बार जो आज एशिया बंद हुआ है वो देखिए, एक बार एशिया के बाजार लेके आधा आधा परसेंट सब नीचे और डे लो पर बंद हुए।
जी आधा परसेंट जी डे लो पर।
ताइवान वगैरह के बाजार आखिरी मिनटों में तेजी से घटे हैं और दिन के निचले स्तरों के आसपास बंद हुए। दूसरा, यूरोप में मिला जुला कारोबार है। अभी भी थोड़ी देर पहले हमने बीबीसी पे भी वो खबर देखी है जिसमें वो साफ बता रहे हैं कि
हम्म यूएस कुछ रॉकेट्स भेज रहा है, एडवांस रॉकेट सिस्टम यूक्रेन को भेजे जा रहे हैं।
ईरान, हाँ, तो और प्रेसिडेंट बाइडेन साहब के स्टेटमेंट भी आए हैं और वो कह रहे हैं कि आ,
हम्म जो रशिया के जो मिसाइल अटैक हैं उसको काउंटर करने के लिए इन्हें भेजा जा रहा है। आ, ये जरूर है अश्योरेंस कि आप रशिया के टारगेट्स को नहीं करेंगे। रशिया में आप यूक्रेन को ये कहा गया है कि आप इन रॉकेट से रशिया के अंदर नहीं कर सकते, अपने आप को डिफेंड करते हैं।
खाली अपने सेफ्टी के लिए,
तो रशिया का अगर मिसाइल अटैक आ रहा है तो आप अपने आप को डिफेंड कर सकते हैं, सेफ्टी के लिए बोलो।
हाँ, सेफ्टी जी सेफ्टी के लिए बोल रहे हैं, लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि बड़े लंबे समय बाद किसी तरह के स्टेटमेंट रशिया यूक्रेन को लेकर आने लगे और वो स्टेटमेंट जो आ रहे हैं वो है कि वापस, और इसमें एक खबर ये भी आ रही कि पुतिन साहब अब रशिया के लोगों को एड्रेस करने वाले हैं, जिसमें ये कह रहे हैं कि उन्हें जो अमेरिका की तरफ से लॉन्ग रेंज मिसाइल्स की सप्लाई जो की जा रही है यूक्रेन को, उसको लेकर वो अपनी चिंताएं बताएंगे।
हम्म हाँ यस सर। हम्म हम्म
तो मेरे ख्याल से हो क्या रहा है कि थोड़ी सी ग्लोबल लेवल पर टेंशन बढ़ रही है, इसलिए आज रात अमेरिका का ट्रेडिंग सेशन कैसा होगा उसका अंदाजा लगाना थोड़ा सा मुश्किल काम है, क्योंकि आज सुबह से डाउ फ्यूचर्स भी है हरे निशान में लेकिन वॉलेटाइल हो रहे हैं।
हम्म
हमारे बाजार पहले से भांप कर धीमे धीमे नीचे आने की कोशिश कर रहे हैं और कल का हमने लोअर हाई और लोअर लो बना दिया।
बना दिया।
सो मेरा ये समझना है कि 16,350, 16,425 की जो सपोर्ट रेंज है वहां तक जाने की कोशिश निफ्टी की हो सकती है।
हम्म
और अगर 3 बजे तक हम 16,500 के नीचे बने रहते हैं जो कि ऑलरेडी आ चुके हैं, तो समस्या थोड़ी बढ़ सकती है।
हम्म
और क्यों बढ़ सकती है दीप, वो मैं बता देता हूँ। पहली चीज, अब से लेकर 3 बजे तक कुणाल जी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट लेवल 16,500, 16,525 है।
हम्म
16,525 के ऊपर अगर हम नहीं निकलते, 3 बजे के पहले नहीं टिकते, तो मामला थोड़ा सा ढीला है। और क्यों है ढीला वो मैं बता देता हूं। 16,500 के पुट पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है लगभग 70 लाख शेयरों का, और आप हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट लेवल के नीचे ट्रेड कर रहे हैं आखिरी डेढ़ घंटे में, इसका मतलब है कि कॉन्फिडेंस की थोड़ी सी कमी है और कल वीकली एक्सपायरी है, पहली चीज।
हम्म
दूसरी चीज, 16,500 के नीचे जाने पर आपके लिए 1 करोड़ 30 लाख शेयर पुट राइटर्स ऐसे हैं जिन्होंने लॉन्ग पोजीशन बना रखी है, वो रिस्क पर आते हैं। तीसरी चीज, 16,500 पर कॉल राइटिंग आज दबाकर हुई है, 33 लाख शेयरों की आज जुड़ी और कुल मिलाकर सड़सठ लाख शेयर हैं, यानी कि लगभग लगभग 16,500 पर पुट और कॉल राइटर दोनों बराबरी के साथ खड़ा है। और बहुत दिनों बाद दीप ऐसा ना मिलिट्री एक्शन से रिलेटेड खराब खबरें आई है, तो मेरा कंफर्ट कॉन्फिडेंस कम है।
Exactly.
जितनी आप लॉन्ग पोजीशन हल्की कर सकते हैं करें, कल भी हम बोल रहे थे, आज भी बोल रहे हैं, और आराम से इंतजार कीजिए, या तो सोलह सात सौ पार हो जाएगा तो जोर लगा के खूब खरीद लेंगे, और नहीं तो नीचे आ जाएगा करेक्शन के बाद, देखते जहां रुकेगा वहां पर, चाहे वो सोलह तीन सौ पचास हो, चाहे सोलह दो सौ हो या सोलह हजार के आसपास हो, जहां भी होगा वहां पर लेने के लिए आपके पास जगह होनी चाहिए।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
सो थोड़ा सा ऊपर के लेवल पर डिस्कम्फर्ट दे रहा है। दूसरी बात एक और बताऊं, सोलह हजार छह सौ के लेवल पर कॉल राइटर अट्ठानवे लाख शेयर है, इतनी दबाकर कॉल राइटिंग हुई है सोलह पाँच सौ और सोलह छह सौ पर, तो अब ऊपर निकल पाना मुश्किल होगा।
हम्म।
तो तीन बजे तक अगर आपका सोलह हजार पाँच सौ पच्चीस के ऊपर नहीं निकलता मार्केट, तो ये सोलह चार सौ चार सौ पच्चीस आज ही आने की तैयारी कर रहा है, आज ही, हाँ हाँ, और नहीं तो कल तक सोलह तीन सौ पचास बन सकता है अगर अमेरिका खराब हो जाए तो।
आज अगर गिरे तो।
अब अमेरिका एग्जैक्टली सवा सौ पॉइंट ऊपर दिख रहा है, खराब होगा या मजबूत होगा ये कहना मुश्किल काम है।
हम्म।
अभी तक जो खबरें आ रही थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट दे रही, तो आप शॉर्ट करें ना करें, लॉन्ग कम कर लें, पहला काम ये करें, हल्के रहें थोड़ा सा ताकि आपको फिर से मौका मिल जाए।
हम्म।
ये एक क्लियर कट दिख रहा है। वापस से तेजी आपको तभी करनी है आज के लिए जब सोलह छह सौ पचास के ऊपर आप ट्रेड करना शुरू करें, तब तक आपका सेल ऑन राइज है आज के लिए मार्केट। ये तो हो गई निफ्टी की बात। अब आइए बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी अभी भी उतना खराब नहीं दिख रहा है दीप, क्योंकि बैंक निफ्टी ने कल का लो नहीं तोड़ा है जबकि निफ्टी ने तोड़ा है।
हम्म। हम्म।
बैंक निफ्टी के लिए मेक और ब्रेक लेवल है पैंतीस हजार पांच सौ का, उससे थोड़ा सा नीचे हम ट्रेड कर रहे हैं। पैंतीस हजार पांच सौ पर इकतीस लाख शेयरों का ओपन इंटरेस्ट है, हाईएस्ट है, और पैंतीस पांच सौ पर सत्ताईस लाख शेयरों का कॉल ऑप्शन है, लगभग बराबरी का।
हम्म।
तो तीन बजे तक आपको पैंतीस पांच सौ को होल्ड करके ऊपर टिकना है। अगर उसके नीचे रहे तो आखिरी आधे घंटे में बिकवाली का दबाव बढ़ सकता है, तब आप पैंतीस हजार तीन सौ के आसपास मिनिमम आएंगे।
हम्म। हम्म।
अगर ज्यादा डाउ खराब हो गया तो पैंतीस एक सौ उस सपोर्ट रेंज में पहुंचेंगे। और अगर ऐसा नहीं हुआ, डाउ और मजबूत हो गया और ये लेवल आप होल्ड कर गए तो आप पैंतीस सात सौ पैंतीस आठ सौ की रेंज में आएंगे और वहां पर हंड्रेड परसेंट आपको अपनी लॉन्ग पोजीशन कम करनी है।
ओके।
पैंतीस सात सौ पैंतीस आठ सौ अगर मिलता है तो वहां हंड्रेड परसेंट लॉन्ग कम करिए, और सोलह छह सौ छह सौ पचास मिलता है निफ्टी में तो वहां हंड्रेड परसेंट कम करिए। एक आध दिन पोजीशन ओवरनाइट कम रखेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता, हल्के रहेंगे किसी भी तरफ।
एग्जैक्टली। हम्म।
कल ऊपर से बहुत जोर से ऊपर भी खुल सकते हैं, बहुत जोर से नीचे भी खुल सकते हैं, तो आपको थोड़ी सी रिस्क मैनेज करनी है, लीवरेज पोजीशन कम कर लेनी, सिंपल।
हम्म।
जो स्क्रीन आपको सेकंड हाफ का जो एक्शन दिख रहा है ना वो डिस्कम्फर्ट दे रहा है। और अगर खबरों को आप मिलाकर देखें, जो स्टेटमेंट बाइडेन साहब के आ रहे हैं, जो रशिया यूक्रेन के आ रहे हैं, चाइना ताइवान के आ रहे हैं,
कंफर्ट नहीं दे।
एडवेंचर नहीं करना है, सिंपल, एडवेंचर नहीं करना है बस।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो एडवेंचर नहीं करना है, ये आपको जरूरी है। अनिल जी की तरफ से थोड़ा हल्के रहें, पोजीशंस हल्की करेंगे, दोबारा आप व्यू ले सकते हैं।